Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम King of Manifestation series को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, वो बोल रही होती है कि इससे काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाएगा हमें, अगर ऐसे चलते रहेगा तो जो सॉन्ग फैमिली है वो पूरी तरह से first grade magical spiritual water का जो मार्केट है उसे अपना बना लेंगे, वो पूरी तरीके से हमें हरा देंगे इस चीज़ में। तो एपिसोड नंबर 15 की स्टार्टिंग होती है। काई भी बोल रही होती है कि जो जियांग हाउस है वो एक महीने में 150 बोतलें बनाता है और हर एक बोतल का जो प्राइस है वो 50 गोल्ड है। तो जो मंथली प्रॉफिट है वो 7500 गोल्ड है। एक साल में जियांग हाउस का जो टोटल रिवेन्यू था first grade magical spiritual water का वो कोई 90,000 गोल्ड है। ये हम ओरिजिनल कॉस्ट को बिना काटे गिन रहे हैं। लीलू बोलते हुए ये एक्सपेक्ट कर सकता हूँ मैं, तुम कुछ ज़्यादा ही जानते हो, पर ये बताओ मुझे कि सोंगजी हाउस की जो क्वालिटी है वो अच्छी कैसे होगी। वो बोल रही होती है कि चार फैक्टर्स हैं जो कि मैजिकल स्पिरिचुअल लाइट की क्वालिटी को अफेक्ट करते हैं। वो होते हैं फॉर्मूला, एक्सपीरियंस, एबिलिटी और साथ में क्वालिटी जो होती है जैसे सोर्स लक्स और सोर्स एक्वा की, मतलब जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं वो कैसे हैं। हमने जैसे कि पता लगाया है सॉन्ग फैमिली ने शायद एक एक्सपर्ट की हेल्प मांगी है इस केस में। काई भी बोल रही होती है और जो ज्वांगी है वो बार बार अटैक कर रहा है लिंक विंग को लास्ट फैक्टर के लिए, मतलब वही चीज़ों के लिए, लक्स और एक्वा के लिए, मतलब एक तरीके से इंग्रेडिएंट्स ही नहीं दे रहा है। इसी वजह से मतलब वो एक तरीके से इसको हटाना चाहता है जियांग हाउस से। काई भी बोलते वक्त हिल रही होती है तो जो दूसरी होती है वो उसको रोक देती है ऐसे ही। फिर काई भी नोटिस करती है, वो दोनों मिलके लीलू की तरफ देख रहे होते हैं। लीलू बोलते कि ऐसे हिलना बंद करो, जब हम बिजनेस की बात कर रहे हैं तो बिजनेस के ऊपर वो करो, तुम दोनों बड़े हो गए हो, अगर ऐसा होगा दोबारा तो मैं तुम दोनों को डांटूंगा। वेल वहाँ की वहाँ फैला दी बात इसने। लीलू बोल रहा होता है कि ज्वांगी अभी प्रॉब्लम बना रहा है, मतलब चीजें खराब कर रहा है। यान बोल रही होती है कि वो हर दिन कोई ना कोई प्रॉब्लम कोज कर ही रहा है, उसने पूरे जियांग हाउस का हाल चाल ही खराब कर दिया है, इसकी वजह से जियांग हाउस की प्रोडक्शन क्वालिटी भी गिर गई है, ये सब कुछ उसी की गलती है। लीलू बोल रहा होता है ठीक है अभी के लिए हमें पैसा चाहिए, हम ज़्यादा प्रॉब्लम्स को नहीं वो कर सकते हैं, झेल सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि ये है ट्रबल मेकर, कोई तरीका है उसको यहाँ से भगाने का। काई भी बोल रही होती है कि जो करंट जियांग हाउस है वो एक भेड़िए के ग्रुप की तरह है जिसका कोई लीडर नहीं है। लिंकविंग की अथॉरिटी इतनी भी ज़्यादा ऊपर नहीं है, अगर हम ऐसे ही फोर्स लगा के जियांगी को बाहर निकाल देंगे तो इससे बाकियों के दिल में शक पैदा हो जाएगा और ऊपर से उसके पास पी हाउ की बैकिंग भी है। लीलू सोच रहा होता है इससे तो मेरी सप्लाई रुक रही है। वो सोच रहा होता है कि अगर लू लान सिटी मेरे से चल जाएगी तो मैं अपने खाली होल उसको कैसे फिल करूंगा। अभी के लिए अभी के लिए पी हाउ ने मेरी सप्लाई को रोका हुआ है, पर अभी वो मतलब नया इंसान है, क्योंकि मैं ऐसे छुप के अपनी आप को पावरफुल बना सकता हूँ मिस क्यूंगर के पीछे छुप के। तब एक इंसान वहाँ पे आता है और बोलता है young lord, head manager, vice president Yan. जो वाइस प्रेसिडेंट जुआंग है उन्होंने सभी मैनेजर्स को बुलाया है जियांग हाउस के। उसने ऐसा बोला कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो चाहता है कि तुम तीनों भी ज्वाइन करो। लीलू सुनता है, बाकी वो दोनों बोल रही होती हैं कि अब ये क्या करना चाहता है। हमें मीटिंग हाउस का सीन दिखाया जाता है, मतलब जियांग हाउस के डिबेट चैम्बर का। यान हैरान हो जाती है और काई भी काई भी बोल रही होती है कि ये ओल्ड मैन तो जैंगपिन है, ये एक एल्डर है जियांग हाउस का, इसकी काफी ज्यादा हाई रेपुटेशन है। ये वही इंसान है जो दोनों मास्टर्स के पीछे खड़ा था जब उन्होंने जियांग हाउस बनाया था। पर ये जो ओल्ड मैन है कुछ ज्यादा स्ट्रिक्ट है और कभी भी किसी की बात नहीं मानता। ऐसे तो वांग टाउन के हेडक्वार्टर्स में होता था, पर अब अब ये यहाँ पे क्या कर रहा है? ऐसा लग रहा है देखने से कि ये हमारा साथी नहीं है। जंगपिन Li Luo को ग्रीट करता है। लीलू बोलता है एल्डर तुम कुछ ज्यादा काइंड हो। यान बोल रही होती है कि एल्डर जैन कब आए नानफेंग सिटी में? जंगपेन बोल रहा होता है कि टैनशु डिस्ट्रिक्ट का जो जियांग हाउस है वो बहुत ज़्यादा बुरा कर रहा है इस साल। जो हेडक्वार्टर्स है उन्होंने मुझे बोला है देखने के लिए कि चल क्या रहा है, और ये भी सेटल कर दूं मैं एक तरीके से कि जो प्रेसिडेंट नहीं बना है उसका कुछ करने का। वो बोल रहा होता है कि वाइस प्रेसिडेंट यान, मैंने देखा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो भी हैं उनको, जो फर्स्ट ग्रेड रिफाइनमेंट रूम की जो रिसेंट परफॉर्मेंसेज हैं वो बहुत ज़्यादा बेकार है, तुम अच्छा नहीं बना पा रहे हो। इसकी वजह से जियांग हाउस की रेपुटेशन भी काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई है टैनशु डिस्ट्रिक्ट में। इसके बारे में तुम कुछ बोलना चाहते हो इस मैटर के बारे में? यान बोल रही होती है मैं कुछ बोलना चाहती हूँ, मेरे को विश्वास है कि तुम्हें पता होगा, अगर तुम वाइस प्रेसिडेंट ज्वांगी को पूछो तो शायद तुम्हें क्लियर हो जाए। ज्वांगी बोल रहा होता है कि वाइस प्रेसिडेंट अगर तुम्हारे पास एबिलिटी नहीं है तो दूसरों के ऊपर ब्लेम मत डालो। यान बोल रही होती है अगर तुम इंग्रेडिएंट्स को रोक नहीं रही होते फर्स्ट ग्रेड रिफाइनमेंट रूम में तो ऐसा नहीं होता, मैं अपने पीपल को ट्रेन भी नहीं कर पा रही हूँ, अगर तुम ऐसा नहीं करते तो मेरी परफॉर्मेंस ये जो प्रोडक्शन की है वो ज़रा भी बेकार नहीं होती। ज्वांगी बोल रहा होता है कि लूलान सिटी की सिचुएशन हमेशा बुरी ही होती है टियानशु डिस्ट्रिक्ट में। जो रिफाइनमेंट इंग्रेडिएंट्स हैं उन्हें तीन फैमिलीज से जाना पड़ता है जो कि टियानशु डिस्ट्रिक्ट को ऑपरेट करती हैं। उन तीनों फैमिलीज ने काफ़ी ज़्यादा लिमिटेशंस हमारे ऊपर सेट की हुई है और ऊपर से जो थर्ड ग्रेड रिफाइनमेंट रूम है उसकी परफॉर्मेंस ज़रा भी नहीं गिरी है। तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारे रूम की जो प्रायोरिटी है वो नंबर वन हो, मतलब सारे इंग्रेडिएंट्स वगैरह हमें आए क्योंकि हमारा काम ही अच्छा है। यान गुस्सा हो जाती है। तब जो जैंगपिन होता है वो गुस्से से बोलता है कि शांत हो जाओ तुम सभी। जैंगपिन बोल रहा होता है कि तुम सभी के अपने अपने बहाने हैं, मैं ज़रा भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ उसमें, मेरे को मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है, मैं सिर्फ एक ही चीज़ में चिंता कर रहा हूँ कि जियांग हाउस की परफॉर्मेंस गिर रही है। अगर कोई भी जियांग हाउस को नीचे गिराएगा और उसकी रेपुटेशन खराब करेगा तो मैं उसे जाने नहीं दूंगा। सभी चुप हो जाते हैं। लीलू बोल रहा होता है एल्डर जैंग मुझे ये बताओ कि तुम्हें कौन लगता है कौन ज़्यादा सूटेबल है जियांग हाउस के न्यू प्रेसिडेंट बनने के लिए। जैंगपिन बोल रहा होता है अगर हम जियांग हाउस के रूल्स को फॉलो करें तो वही पर्सन प्रेसिडेंट बनेगा जिसकी परफॉर्मेंसेस बेस्ट हैं। ज्वांगी ऐसे हंस रहा होता है। जैंगपिन बोल रहा होता है कि ऐसे रूल्स चलते हैं, अगर यंग लॉर्ड तुम्हारी कोई सजेशन है तो तुम बोल सकते हो। मैं ये होप करता हूँ कि यंग लॉर्ड मुझे ब्लेम नहीं करेंगे, मैं सिर्फ एक ही चीज़ करता हूँ, मतलब मुझे सिर्फ जियांग हाउस और लूलान सिटी की फिक्र है। लीलू सोच रहा होता है ऐसा लग रहा है एल्डर जैंग हमारे साथ फाइट करने के लिए नहीं भेजे गए हैं यहाँ पे, और ऐसा लग भी नहीं रहा है जैसे ये बात कर रहे हैं कि ये पी हाउ के साइड में है। लीलू बोलता है तो वो इंसान प्रेसिडेंट बनेगा ना जिसके रूम की परफॉर्मेंस बेस्ट होगी। जैंगपेन बोलता है हाँ। लीलू बोलता है ये मेथड जरा भी मतलब बुरा नहीं है, हम इसे फॉलो करेंगे। यानी सुन के हैरान हो जाती है। काइवी और ज्वांगी और बाकी सभी हैरान ही होते हैं, वो समझ नहीं पा रहे होते हैं कि लीलू यहाँ पे सोच क्या रहा है। ज्वांगी बोल रहा होता है यंग लॉर्ड को पता है वो क्या बात कर रहे हैं, उन्हें पता है जियांग हाउस कैसे सही रहेगा। जैंगपेन बोल रहा होता है यंग लॉर्ड क्या तुमने इस सिचुएशन को देख लिया है, सेटल कर लिया है। लीलू बोल रहा होता है हाँ अगर सब कुछ हो गया तो मैं मैनेजर काय और प्रेसिडेंट यान यहाँ से जाना चाहते हैं। तब वो एक जगह पे चल जाते हैं। यान बोल रही होती लीलू तुम क्या कह रहे थे उस टाइम पे, वो जो रूल है उसकी वजह से तुम्हारी सिचुएशन पूरी खराब हो गई है, तुम मान कैसे गए उसमें? अगर तुम नहीं चाहते मैं यहाँ पे रहूँ तो मुझे बोल दो, मैं चली जाऊंगी वांग टाउन में एकदम से ही। काय भी बोल रही होती है कि यंग मास्टर ज़रा बुरे डिसीजन नहीं लेते हैं, पर आज के डिसीजन ने मुझे एक तरीके से कंफ्यूज ही कर दिया है। लीलो बोल रहा था मिस काई भी मैं एक बेवकूफ़ नहीं हूँ, तुम्हें लगता है कि अच्छा चांस है लिंग को ऑफिशियली मतलब पोजीशन लेने का इस वाली को। काई भी बोल रही होती है कि तुम्हारे पास कोई तरीका है जिससे लिंक्विंग टेबल्स को बदल दे। यान बोल रही होती है कि क्या तरीका होगा, कितना ज़्यादा टाइम हुआ है अभी से टेम्परिंग आर्ट्स को लर्न करते हुए। अभी के टाइम पे जो जियांग हाउस का एमलेट स्पिरिचुअल वाटर है वो सोंगजी हाउस के डे लाइट स्पिरिचुअल वाटर से हार ही रहा है। हमारी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, उससे डायरेक्टली जो एमरेल्ड स्पिरिचुअल वाटर है वो अफेक्ट हो रहा है। इस सिचुएशन की वजह से जो फर्स्ट ग्रेड की परफॉर्मेंस है वो गिरती जा रही है। जो हमारी करंट सिचुएशन है मुझे नहीं लगता कोई तरीका होगा जिससे हम बच सकते हैं, जो तुमने रूल वहाँ पे बोल दिया कि जो अच्छा करेगा वही प्रेसिडेंट बनेगा। ये जो बोल रहा होता है तो हमारी पहली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यही है करने के लिए कि हमें अपनी रेपुटेशन बढ़ानी है और जो सेल्स हैं first grade magical spiritual light की उसे भी। यान बोल रही होती है जैसे मैंने पहले बोला चार फैक्टर्स होते हैं जो स्पिरिचुअल मैजिकल लाइट को अफेक्ट करते हैं, और खासकर बात करें एमरेल्ड स्पिरिचुअल वाटर के फॉर्मूला की, जो मेरी एबिलिटी है मतलब मेरा फॉर्मूला है उसमें कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की जगह नहीं है। और रही बात मेरी टेम्परिंग आर्ट्स की, जो मेरी एबिलिटी और एक्सपीरियंस है वो एकदम से इम्प्रूव नहीं हो सकती है, तो हम प्रोडक्ट को भी अच्छा नहीं बना सकते हैं। काई भी बोल रही होती है कि यंग मास्टर ने रिफाइन नहीं किया था एमरेल्ड मैजिकल वाटर को सिक्सटी परसेंट प्योरिटी के साथ। प्रेसिडेंट यान बोल रही होती है कि कितना ये अकेले प्रोड्यूस कर सकता है, अगर हम इसे गाय की तरह भी इससे दूध निकाल लेंगे तो कितना ज़्यादा निकाल सकता है ये। लीलू को ज़्यादा ही मतलब मिक्स फीलिंग हो जाती है उसकी, वो सोच रहा होता है कि ये कुछ ज़्यादा घटिया सा एक्सप्लेनेशन का तरीका था, मतलब घटिया सा एग्जाम्पल। यान बोल रही होती है कि जो सोर्स एक्वा और सोर्स लक्स हैं वो टेम्परेट की Manifestation पावर के ऊपर डिपेंड करते हैं। और रही बात सीक्रेट फॉर्मूला की, तो वो जो फॉर्मूला होते हैं वो हर एक पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन में सीक्रेट रखे जाते हैं। जियांग हाउस के पास कोई भी अभी नहीं है। लीलू बोल रहा होता है कि वो केस नहीं है, इसे ट्राई करना चाहते हो? वो एक बॉटल टाइप को आगे की तरफ करता है। यान बोल रही होती है मैंने तुम्हें पहले बोला है, बाकी के जो सोर्स एक्वा और सोर्स लक्स हैं वो किसी भी तरह की इंक्रीज को नहीं लाएंगे। वो बॉटल को ओपन करता है, तभी जो यान कुछ बोलने लगी होती है फिर वो हैरान हो जाती है उस बॉटल की तरफ देख के। वो जो बॉटल होती है वो कुछ ब्लू कलर की एनर्जी को रिलीज कर रही होती है। प्रेसिडेंट यान को ज्यादा हैरान हो जाती है और बोलती है ये ये तो एक ऐसा मिक्सचर है जिसमें किसी भी तरह की इम्प्योरिटीज नहीं है, ये तो सीक्रेट सोर्स एक्वा है और ऊपर से जो प्योरिटी है इसकी वो सेवन्थ ग्रेड वाटर Manifestation के बराबरी की है। तुम्हें इतने ज्यादा high quality secret source aqua कहाँ से मिला? ये लोग बोल रहे होते हैं मिस लिंग शांत हो जाओ, क्या ये सोर्स एक्वा काफी होगा? वो बोल रही होती है ऑफ कोर्स, इस प्योरिटी के सोर्स एक्वा से हम किसी की टेम्परिंग पावर को स्टेबलाइज कर सकते हैं, मतलब थोड़ा सा ठीक कर सकते हैं, सिक्स ग्रेड तक बढ़ा सकते हैं हम। ये काफ़ी होगा सॉन्ग जी हाउस को मतलब डिफीट करने के लिए, उनकी डे लाइट स्पिरिचुअल लाइट को एक तरीके से। वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बोल रही होती है। Li Luo बोलता है कि अगर मैं तीन दिन में दूं ऐसा ही नहीं तो क्या जो फर्स्ट ग्रेड रिफाइनमेंट है वो बेस्ट बन जाएगा जियांग रूम में, मतलब जियांग हाउस में। यान बोल रही होती है अगर तुम्हारे पास ये सीक्रेट सोर्स एक्वा काफ़ी है तो ये ज़रा भी मुश्किल नहीं होगा हमारी प्रोडक्शन रेट को इंक्रीज करना एक तरीके से। Li Luo बोलता है ठीक है मैं ऐसे करूंगा। यान बोल रही होती है कि शायद वो दो मास्टर्स थे जिन्होंने Li Luo को ये सीक्रेट सोर्स एक्वा दिया था। काई भी बोल रही होती है ऐसा लग रहा है कि लूलान सिटी ब्लेस्ड है क्योंकि हमारे पास यंग लॉर्ड है। यान बोल रही होती है ठीक है मेरे को जाना है, मैं अपना काम फिनिश करती हूँ एमुलेट स्पिरिचुअल वाटर को इम्प्रूव करने के लिए, तुम भी जा सकते हो। काई भी चली होती है, Li Luo तो पीछे होता और बोल रहा होता है काई भी ऐसे मत जाओ तुम, मेरे को grade five magical spiritual light का एक और बैच चाहिए। काई भी बोल रही होती है यंग मास्टर अगर तुम ऐसे ही कंटिन्यू करते रहोगे तो मैं नहीं खरीद पाऊंगी तुम्हारे लिए। Li Luo बोल रहा होता है ये पक्का लास्ट बैच होगा, मैं प्रॉमिस करता हूँ तुमसे। काई भी बोल रही होती ठीक है मेरे को दो और बिजनेस सेल करने पड़ेंगे। तो सोच रही होती है जैसा मेरा टैलेंट है मैं कैसे इस सिचुएशन में फंस गई हूँ कि मेरे को बिजनेस को सेल करना पड़ रहा है चीज़ों को खरीदने के लिए। Li Luo बोलते शुक्रिया सिस्टर वी वी। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अगर आपको नेक्स्ट देखना है तो लीव अ लाइक। के लिए मिलते हैं, बाय।